नमस्कार, मैं RAMNISH VATSA आपका योग के कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। योग शरीर के हर अंग को स्वस्थ रखने वाला एक अद्भुत विज्ञान है। चाहे वो शारीरिक समस्या हो, चाहे मानसिक समस्या हो, दोनों को सामंजस्य प्रदान करने वाला, दोनों को स्वस्थ रखने वाला एक अद्भुत विज्ञान है, एक अद्भुत वरदान है। आइए सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं आज के एपिसोड में योगा फॉर हार्ट डिजीज। जी हाँ, हार्ट प्रॉब्लम, हृदय रोग, हृदय आघात, जिससे लगभग 45 करोड़ पूरी दुनिया में ग्रसित हैं। कारण है ओबेसिटी, कारण है हाई ब्लड प्रेशर, कारण है बैक पेन, कारण है हमारा लैक ऑफ प्रैक्टिस, कारण है जेनेटिक प्रॉब्लम। बहुत सारे ऐसे कारण, कारण ही मिलते जाएँगे, लेकिन सॉल्यूशन क्या है? वह है योग। आइए सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं कि योग के माध्यम से हम अपनी हृदय जैसे रोग को कैसे ठीक कर सकते हैं। हमारा अगला अभ्यास है जिसका नाम है भुजंगासन। आइए सबसे पहले जानते हैं भुजंगासन। धीरे से पेट के बल लेट जाएँगे, लंबी गहरी सांस लेते हुए धीरे धीरे अपने धड़ को हा-, दोनों हाथों का सहारा लेते हुए आसमान की ओर अपने चेहरे को ले जाएँगे और धीरे से वापस आ जाएँगे, क्योंकि कुंभक बिल्कुल नहीं लगाना है इस पोस्चर में। फिर से लंबी गहरी सांस लेते हुए भुजंगासन की ओर। इस अभ्यास को 5 से 10 बार किया जा सकता है। अब इसके बाद है दूसरा अभ्यास जिसका नाम है अर्ध उष्ट्रासन। सबसे पहले जानते हैं अर्ध उष्ट्रासन। अब क्या करेंगे, घुटनों के बल लेट जाएँ, घुटनों के बल खड़े हो जाएँगे। सबसे पहले दोनों हाथों को पीछे की ओर ले जाते हुए लंबी गहरी सांस लेते हुए सांस को बिना रोके पीछे की ओर ले जाएँगे, फिर धीरे से वापस आ जाएँगे। बस सांस को बिना रुके, बिना रुके हुए। बस हमें ध्यान रखना छाती का जो जो है फैलाव है उसको हमें ध्यान रखना है कि छाती का फैलाव हमें देना है, हमें अपनी लंग्स की कैपेसिटी को इम्प्रूव करना है और डायफ्राम जो हमारा फेफड़ा है उसकी क्रियाशीलता को बढ़ाना है।
धीरे से वापस। तो ये था हमारा भुजंगासन और दूसरा अर्धउष्ट्रासन। उसके बाद चलते हैं घरेलू नुस्खे। घरेलू नुस्खे में कौन सा ऐसा उपाय है जो हमारे हृदय आघात, हृदय रोग के लिए अच्छा माना जाता है, बहुत ही लाभकारी माना जाता है और बहुत ही प्रभावित करता है हमारे हृदय रोग से बाहर आने के लिए। तो सबसे पहला क्या करें कि दो से तीन ग्राम आप एक गिलास गर्म पानी में अर्जुन के छाल को आप डाल दें। उसको आप कुछ देर तक खौलाते रहें और आधा जब बच जाता है, आधा गिलास जब पानी बच जाए तो उसको कपड़े में छान करके आप उसका चाय की तरह, जैसे चाय की चुस्की लेते हैं वैसे ही उसका सेवन कर सकते हैं प्रतिदिन। जब तक आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल कम नहीं हो जाता है तब तक आप इसको लेते रहें। यह बहुत ही आवश्यक और बहुत ही उपयोगी माना जाता है किसके लिए, हृदय रोग से बाहर आने के लिए। और दूसरा क्या करें कि आप लौकी का जूस ले लें, आधे ग्लास लौकी का जूस ले लें, उसमें सात जो पत्ते हैं पुदीने के पत्ते और सात जो है धनिया तुलसी के पत्ते, तो ये पुदीने के सात पत्ते ले लें और सात तुलसी के पत्ते ले लें, इन दोनों को आप इसमें डाल दें। और यदि आपको हाई ब्लड प्रेशर ना हो तो आप इसमें एक से दो काली मिर्च भी डाल सकते हैं। ये उसके बाद क्या करें, इसको डालने के बाद क्या करें, उसको ग्राइंडर मिक्सर में आप मिक्स कर दें, इसका जूस आप ग्रहण कर सकते हैं। और इसको आप 15 से 20 दिन तक, एक महीने तक आप ग्रहण करें। यह बहुत ही उपयोगी माना जाता है किसके लिए, हृदय रोग से बाहर लाने के लिए। हृदय रोग जैसे जो खतरनाक बीमारी है, जिससे जैसा कि मैंने कहा कि 45 करोड़ पूरी दुनिया में ग्रसित हैं, उससे आप बाहर आने के लिए सबसे अच्छा उपाय है, बहुत ही उत्तम उपाय है। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि इन योगाभ्यासों और घरेलू जो नुस्खे हैं दोनों को अपनाकर आप इसका भरपूर लाभ उठाएंगे। चलिए धन्यवाद, नमस्कार। यह बहुत ही आवश्यक और बहुत ही उपयोगी माना जाता है किसके लिए, हृदय रोग से बाहर आने के लिए। और दूसरा क्या करें कि आप लौकी का जूस ले लें, आधे ग्लास लौकी का जूस ले लें, उसमें सात जो पत्ते हैं पुदीने के पत्ते और सात जो है धनिया तुलसी के पत्ते, तो ये पुदीने के सात पत्ते ले लें और सात तुलसी के पत्ते ले लें, इन दोनों को आप इसमें डाल दें। और यदि आपको हाई ब्लड प्रेशर ना हो तो आप इसमें एक से दो काली मिर्च भी डाल सकते हैं। ये उसके बाद क्या करें, इसको डालने के बाद क्या करें, उसको ग्राइंडर मिक्सर में आप मिक्स कर दें, इसका जूस आप ग्रहण कर सकते हैं। और इसको आप 15 से 20 दिन तक, एक महीने तक आप ग्रहण करें। यह बहुत ही उपयोगी माना जाता है किसके लिए, हृदय रोग से बाहर लाने के लिए। हृदय रोग जैसे जो खतरनाक बीमारी है, जिससे जैसा कि मैंने कहा कि 45 करोड़ पूरी दुनिया में ग्रसित हैं, उससे आप बाहर आने के लिए सबसे अच्छा उपाय है, बहुत ही उत्तम उपाय है। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि इन योगाभ्यासों और घरेलू जो नुस्खे हैं दोनों को अपनाकर आप इसका भरपूर लाभ उठाएंगे। चलिए धन्यवाद, नमस्कार।